नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं। आज का जो विषय है वो कल के विषय को और ज्यादा विस्तारीकरण यानी उसको मैं विस्तृत करने जा रहा हूं। हो सकता है आज भी यह कार्यक्रम अगर पूर्ण न हो तो कल मैं इसको पुनः और एक जन्मांक चक्र पर समझाऊंगा, लेकिन आज इसको मैं विस्तृत करने जा रहा हूं। प्रिय दर्शकों, कल मैंने बताया था जन्मांक चक्र को उसके ऊपर एक रहस्यमय चक्र बना करके बताया था, एक यंत्र बना करके बताया था और आप सभी दर्शकों ने उसे पसंद किया। कई लोगों ने बहुत सरल सरल शब्दों में इन त्रिकोणों के मतलब को भी कमेंट में लिख करके बताया और बड़ा आनंद आया कि लोग इसमें बहुत दिलचस्पी ले रहे हैं और यह बहुत अच्छी बात है, क्योंकि प्रिय दर्शकों, ज्योतिष इसे बनाया ही इसलिए गया है ताकि प्रत्येक व्यक्ति इस नेत्र का लाभ ले सके। यह नेत्र है और आपको दूरदृष्टि देता है, देखने की क्षमता देता है। अब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं और यह विचार पुनः करते हैं कि जिस विषय को हमने कल एक चक्र पर रखा था, आज मैंने उसे चार भागों में बांट दिया है। एक सामान्य janmkundali भी मैंने ले ली है, मेष लग्न की कुंडली इसलिए मैंने ली है ताकि जब मैं अलग-अलग इसको करूं तो आप थोड़े उलझे न, अन्यथा मैं और भी किसी लग्न का लेता, लेकिन अगर मैं अलग-अलग लेता तो आप इसमें उलझ जाते, क्योंकि यहां पर ये जो चार नंबर मैंने लिखा है ये वैसे तो लग्न में लिखा है, लेकिन देखा जाए तो ये यहां का भाव है। तो सबसे पहले जन्मांक चक्र को देख लीजिए और जन्मांक चक्र को देख करके और हम आगे बढ़ते हैं। ये जन्मांक चक्र मेष लग्न का है और यहां पर देखिए लग्न में कोई ग्रह नहीं बैठा, लग्न का मान ग्यारह अंश पांच कला है। इसके बाद द्वितीय स्थान खाली, तृतीय खाली, चतुर्थ में राहु बैठे हैं, पंचम में मंगल, षष्ठम में शनि और बुध, सप्तम में गुरु और सूर्य, अष्टम में चंद्रमा है, नवम में शुक्र बैठे हुए हैं और दसम में केतु हैं। अब इसके बाद मैंने विभाजन कर दिया है, जन्मांक चक्र को यहीं रहने दिया है, चतुर्थ स्थान को यहां पर ले आ दिया हूं। यहां देखिए गुरु, माफ करिएगा, राहु बैठे हुए हैं लग्न में और वहां से पांच घर आगे गिनने पर एक दो तीन चार पांच, पांच घर आगे गिरने पर चंद्रमा आ जाएंगे। बारह नंबर जहां पर लिखा है पांच घर आगे जाने पर वो खाली है। इसके बाद सुख के भाव को मैंने पुनः अलग कर दिया है, ये बन जाता है यहां पर लग्न आपको दिखाई पड़ रहा है, लेकिन ये सप्तम स्थान है। अब इसमें बैठे हैं गुरु और सूर्य, साथ ही साथ यहां से अगर पांच घर आगे जाएं तो एक दो तीन चार पांच खाली है, ग्यारह नंबर, एक दो एक दो तीन चार पांच, तीन नंबर भी खाली है। इसके बाद अगर आप देखें तो जहां पर आप देख रहे हैं ये दस नंबर कुंडली का कर्म स्थान है और यहां पर केतु बैठे हैं लग्न में, जो कि यहां लग्न दिखाई पड़ रहा है, दसम स्थान है। यहां से पांच घर आगे जाइए, एक दो तीन चार पांच, दो नंबर खाली, एक दो तीन चार पांच, जहां ये छह नंबर आप देख रहे हैं यहां पर कुंडली का ये षष्ठम स्थान बनता है। यहां ये भाग्य भाव की तरफ दिखा रहा है, लेकिन यहां पर बैठे हैं शनि और बुध, ये दो दो ग्रह। प्रिय दर्शकों, क्या बताना था मुझे कल? अपनी janmkundali को मैंने कहा था तीन, अ, माफ करिएगा चार विभागों में बांटिए, यानी केंद्र के जो चार घर हैं उनको चार त्रिकोण के रूप में आप लीजिए। प्रथम त्रिकोण जो कि आप खुद हो जाते हैं, इसके बाद उससे जुड़ा पांचवा त्रिकोण आपके ज्ञान के बारे में दर्शाता है, आपके ज्ञान को दर्शाता है। इससे पांच घर आगे बढ़ने पर आपका जो त्रिकोण का अगला घर बन रहा है वो आपकी कुंडली का भाग्य भाव बन रहा है, जो आपके धर्म को, आपकी उच्च शिक्षा को दर्शाता है। पुनः बता दूं कि धर्म का अर्थ होता है अपने कर्तव्य को समझना, तो वो कुंडली का नवम स्थान बन जाता है। उसी तरह से जहां आप कुंडली के चतुर्थ स्थान को लेते हैं तो चतुर्थ स्थान से पांच घर आग, आगे बढ़ते ही पुनः आ जाता है एक नए ज्ञान का घर। वो ज्ञान का घर मृत्यु का घर है। बड़ा गंभीर विषय है ये janmkundali का, जिसे अभी और जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे इसमें कई सारे रहस्य खुलते जाएंगे कि मृत्यु रूपी ज्ञान को आपको दर्शाता है, और पांच घर आगे बढ़ते हैं तो उच्च ज्ञान दिला देता है। और उच्च ज्ञान होता है केवल मृत्यु को समझना ज्ञान नहीं, इस मृत्यु के भवजाल से, क्योंकि मैं बार-बार कहता आया हूं कि ज्योतिष से बड़ा कोई आध्यात्म है ही नहीं, तो इस भवजाल से निकल जाओ या निकलना या मुक्ति को पा लेना आपकी उच्च, आपको, आपके उच्च शिक्षा को दर्शाता है, उसी ज्ञान को और बड़े लेवल पर समझने को दर्शाता है। यानी कुंडली का बारहवां भाव मोक्ष का भाव, वहीं कुंडली का जो सुख का घर है वो अगर आपके सप्तम स्थान को अगर हम देखें तो आपके सुख, आपकी पत्नी, मूल नाम, हमेशा इसके मूल नाम को पहले लेकर के समझिए, इसके बाद उससे जुड़ी चीजों का विचार करिए। तो मूल नाम क्या है? तो जाया, यानी पत्नी अथवा पति का घर है। पत्नी अथवा पति से ग्यारह, अ, माफ करिएगा, पांच घर अगर आप आगे बढ़ते हैं तो मेष लग्न की कुंडली है, तो पांच घर आगे बढ़ते ही जो राशि आती है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि है शनि की राशि। शनि की, शनि का स्वभाव आपको समझ लेना है, वो न्यायाधीश हैं, वो दास हैं, मुख्यतः वो न्यायाधीश हैं। और उससे पांच घर आगे बढ़ जाते ही वो राजकुमार की राशि, यानी कि बुध की राशि, मैनेजमेंट की राशि। अब यहां पर भी बड़े रहस्य हैं, क्योंकि कुंडली का ये जो सप्तम स्थान है ये बड़ी गहराई की बात करता है, इसको बड़ा गंभीरता से समझना होगा। अगर आम जनजीवन पर समझना चाहते हैं तो पत्नी अथवा पति न्यायाधीश भी, और जरूरत पड़े तो राजकुमार भी, यानी रूठना मनाना भी, यानी उस ज्ञान को भी समझना है, बड़ा गंभीर। आगे बढ़ते हैं। कुंडली का ये जो कर्म स्थान है, दसम भाव जो है ये कर्म स्थान है, वहां से पांच घर आगे अगर आप बढ़ते हैं तो ज्ञान किस तरह का आता है, तो मेष लग्न की कुंडली है तो वहां से ज्ञान आ जाता है मकर राशि। आप बड़े रहस्यमय हैं, मैं बता चुका हूं, बताने वाला हूं, माफ करिएगा, इस पर कई बातें भी आगे होने वाली हैं। उससे पांच घर आगे बढ़ते ही शुक्र का घर आ जाता है, और शुक्र का घर कहता है कि मेहनत, बैल की तरह मेहनत वाली राशि है ये। उससे पांच घर आगे बढ़ते हैं तो और उच्च शिक्षा की तरफ इशारा करता है कि कैसा मेहनत, तो मैनेज करके करने वाला मेहनत। तो पांच पांच आगे घर आगे बढ़ते जाइए, ज्ञान और उच्च शिक्षा। जो ज्ञान आया उससे पांच घर आगे बढ़ते ही उच्च शिक्षा है और वो अलग तरह का की एक उच्च शिक्षा दे रहा है। यहां पर किसी ने मुझसे कल कमेंट में पूछा था कि क्या त्रिकोण सदैव लाभदायक ही होगा यदि वो उनके स्वामी आपस में शत्रु हों, तो मैं बता दूं प्रिय दर्शकों सबके लिए कि यहां पर जितने भी त्रिकोण बन रहे हैं, एक नजर डाल करके देखिए, ये त्रिकोण कभी आपस में शत्रु हैं ही नहीं, ये सदैव मित्र हैं। गौर करिए, यहां पर अगर आप देखेंगे त्रिकोण को तो मेष, सिंह और मेष यानी मंगल, सूर्य और गुरु आपस में अतिमित्र, चंद्रमा, मंगल और गुरु आपस में मित्र अतिमित्र, शुक्र, शनि और बुध आपस में अतिमित्र, शनि, शुक्र और बुध आपस में मित्र और अतिमित्र। एक बात और, लग्न जैसा होगा यानी कि प्रथम भाव जैसा होगा, चाहे वो चतुर्थ का हो, सप्तम का हो, दसम का हो, अगर वो सम है तो पंचम और नवम भी सम ही होगा, अगर वो विषम है तो पंचम और नवम भी विषम ही होगा। ये विषम है तो पंचम और नवम विषम है, ये विषम है तो पंचम और नवम विषम है, ये सम है तो पंचम और नवम सम है, ये सम है तो पंचम और नवम सम है, उससे मिलता जुलता है। हमेशा याद रखिए कि इसीलिए मैंने कहा था यह बड़ा गहरा और गंभीर रहस्य है। अब मैं आपको बता दूं कि हमें यह जानने के बाद कि वो क्या कह रहा है, मैंने कहा था कि एकदम से सरल और साधारण शब्दों को चुनिएगा और समझने का प्रयत्न कीजिएगा कि वो कहना क्या चाहता है आपसे। तो एक चीज तो आपके समझ में आ गया कि अगर मकर लग्न की कुंडली की मैं, मैं पुनः बता दूं कि आप उलझ न जाएं, इसीलिए मेष लग्न की कुंडली ले आया था। किसी और लग्न की, जैसा आप कहिए मैं कल किसी और लग्न पर इसको समझाने का प्रयास करूंगा ताकि और सरलीकरण हो और इसको आप समझिए और समझिए और जितना अधिक गहराई में जा सकते हो इस जन्मांक चक्र के चार त्रिकोणों को समझिए। त्रिकोण एक जो कि लग्न है वो आप हैं, ये जो यहां लग्न बन रहा है ये तो या तो आप हैं या आपकी पत्नी है, और आपकी पत्नी आपसे अलग नहीं है। आपका सुख आपसे जुड़ा हुआ है, आपका कर्म आपसे जुड़ा हुआ है। हमेशा मैं कहूंगा कि सबसे पहले उन चीजों का विचार कीजिएगा जो प्रमुख रूप से कहा गया है, जैसे तनुधन सहज सुहृत सुत रिपु जाया मृत्यु धर्म कर्म आय व्यय, यानी जो प्रमुख नाम है उसी को सबसे पहले जोड़िए और फिर बाकी जब इनको आप कायदे से समझ जाएं तब उससे आने वाला, जैसे कि मान लीजिए हम एक नए त्रिकोण का यहां पर निर्माण कर रहे हैं, जैसे janmkundali के ज्यादातर लोग आजकल ऋण से बहुत ज्यादा परेशान हैं। हर दूसरा तीसरा व्यक्ति मेरे पास ऋण को ही लेकर के आता है कि मैं ऋण के कारण परेशान हूं। चलिए मेष लग्न की कुंडली है, यहां पर एक त्रिकोण का निर्माण करते हैं, तो यहां से पहला त्रिकोण बनेगा कर्म स्थान, दूसरा त्रिकोण बनेगा धन का भाव, और तीसरा यह त्रिकोण बन गया।
अब अगर मेष राशि के जातक का कर्म भाव में ऋण बन रहा, माफ करिएगा, ऋण भाव में 6 नंबर आ रहा है, तो वो क्या कहना चाहता है? कहना चाहता है कि आपने मैनेज करना नहीं सीखा, आपने ठीक से मैनेज नहीं किया। अगर आप मैनेज कर लें, क्योंकि कन्या राशि का क्या काम क्या है, स्त्री का क्या काम क्या है, हर परिस्थिति को साथ लेकर के चलना, हर परिस्थिति को, हर परिस्थिति में सामंजस्य बिठा लेना, और फिर वहां से अगर आप कर्म की तरफ जाते हैं पांच घर आगे, जो कि ज्ञान है, पांच घर आगे, ये ऋण मुद्दा है हमारा, यानी आप जब जब मुद्दे की बात आएगी वो आप हो जाएंगे। जब जब मुद्दे की बात आएगी तो ऋण अगर मुद्दा है तो वो आप हो गए। ऋण से पांच घर आगे गए तो कर्म का स्थान आया और वो शनि का घर है। ये रहस्यात्मक है, ये रहस्यात्मक है। मकर राशि, मकर का स्वभाव क्या? जल में शांत पड़े रहना, पता भी ना चले कि यहां कोई हलचल नहीं होने देगा और एकाएक झपटेगा। और म-, मेष राशि के लोगों, मेष lagn के लोगों को देखिए तो सबसे बड़ी आदत इनके अंदर होती है कि अपनी बातों को बहुत जल्दी खोल देते हैं, अपने अंदर कोई बात रखने की जगह खोल के सबके सामने रख देते हैं। समझने का प्रयत्न कीजिएगा। मैंने कहा था ना कि मैं बड़ा गंभीर मुद्दा यहां नहीं लाऊंगा, क्योंकि मैं चाहता ही नहीं हूं कि जीवन को बड़ा गंभीर बनाया जाए, जीवन को एकदम सरल बना दिया जाए, एकदम आम जन की भाषा, एकदम आम सरल शब्द, उन्हीं को चुना जाए और उनसे अपने प्रश्नों का हल ढूंढा जाए। बहुत गहराई, बहुत गंभीरता में जाने की जरूरत ही नहीं है। वहां जो जाया है गया है, जो जाएगा वो उलझेगा, और उलझन में जाने के लिए तो मैं कभी किसी को नहीं कहता, मैं खुद नहीं जाना चाहता, आपको क्यों ले जाऊं। तो यहां से अगर हम पांच घर आगे जा रहे हैं तो यहां से पांच घर आगे कहा थोड़ा रहस्यमय बनो, थोड़ा समझो। एक बार मैंने राशि पर ऐसे ही आपको समझाया था, अब lagn से पांच पांच घर आगे बढ़ा करके और यहां से पांच घर आगे जाएंगे तो उच्च शिक्षा है, यानी आपका धन उच्च शिक्षा का घर बन जाता है। और कहता है कि ऋण चुकाना चाहते हो तो जरा विवेक लगाओ, जल्दबाजी में आकर के, दूसरों के प्रेशर में आकर के, ये मेष lagn वालों से बेहतर कोई नहीं बता सकता, क्योंकि आज कुंडली उन्हीं की चल रही है। जल्दबाजी में आकर के किसी ने ताव दिला दिया कि दे दो या फिर जो भी, तो अपना धन बेचने पर मत उतारू हो जाओ, अपनी पैतृक संपत्ति बेचने पर उतारू मत हो जाओ। वृषभ राशि बैल है, पुनः कर्म करो और अपने ऋण ऋण की तरफ जाओ, पुनः कर्म करो और अपनी ऋण की तरफ जाओ, ऋण चुकता हो जाएगा। सरल तो था, आप अपनी कुंडली को खोलिए। और पुनः कहूंगा कि आज अभी सरलीकृत किया है, अगर आप कहेंगे तो मैंने जन्मांक चक्र में ही यहां पर हर किसी के नक्षत्र को भी लिख दिया हूं। अगर इच्छा हुई तो कहिए मैं इसको थोड़ा सा कठिन कर दूं, लेकिन कठिन करूंगा तो उलझ जाएंगे। मैंने जैसा कहा था कि ये जिस शख्स की कुंडली है, अपने जीवन काल में अपने क्रोध के कारण, बहुत शॉर्ट टेम्पर है ये, और अपने क्रोध के कारण अपना घर, अपना दाम्पत्य जीवन, सब कुछ इन्होंने खत्म कर दिया।
माता पिता, पिता इनके गुजर गए, इनके क्रोध के कारण वो सदैव दुखी रहे, बड़ा क्रोधी, हर दो मिनट पर हर अगली बात पर इनको क्रोध आना। मेष लग्न वृश्चिक राशि, पहला ज्ञान जो बनता है वो सूर्य से प्रभावित, दूसरा जो, जो ज्ञान बनता है यानी उच्च ज्ञान वो गुरु से प्रभावित। स्कूल में भी गए तो इनका कभी शिक्षकों से नहीं बना, पढ़ाई अपनी पूरी कभी नहीं कर पाए, आधी अधूरी छोड़ के चले आए। अब इसके बाद अगर हम गहराई में जाएं तो हम नक्षत्रों की तरफ जाएंगे, और नक्षत्रों की तरफ आप जाएं तो लग्न जो बन रहा है वो वहां पर कोई ग्रह तो नहीं है, तो ग्रह नहीं है तो लग्न का हम नक्षत्र देख लेते हैं। तो लग्न का जो नक्षत्र है वो अश्विनी नक्षत्र है, और अश्विनी नक्षत्र के स्वामी बनते हैं केतु। पंचम स्थान में मंगल बैठे हुए हैं और वो मंगल मघा नक्षत्र में यहां पर बैठ रहे हैं, वो भी केतु का नक्षत्र है। इसके बाद हम आ जाते हैं यहां पर, जहां पर नौ नंबर लिखा हुआ है, ये इनका उच्च शिक्षा है, यहां पर शुक्र बैठे हुए हैं एक अंश के साथ, और ये भी मूल नक्षत्र यहां पर इस भाव में बन रहा है, और उसके स्वामी बन जाते हैं केतु। केतु कौन? केतु मंगल की छाया, केतु मंगल की छाया, मंगल के समान आचरण करने वाला। जातक का लग्न मंगल से प्रभावित, राशि मंगल से प्रभावित, ज्ञान सूर्य, उच्च ज्ञान गुरु, जो सत्य बहुत बोल देता है, और सत्य कई बार बुरा भी लग जाता है सामने वाले को, अच्छा भी कई बार बोले तो भी बुरा लग जाता है, लेकिन ये तीनों के तीनों ज्ञान केतु से प्रभावित होने के कारण जातक पूर्णतः शॉर्ट टेम्पर हुआ और बहुत जल्दी बदल जाना, इसके स्वभाव में बदलाव भी बहुत जल्दी, क्रोध भी बड़े लंबे समय तक के लिए नहीं, थोड़े देर के लिए, लेकिन इस थोड़े देर के क्रोध ने सब बर्बाद कर दिया। पत्नी के जाने के बाद पत्नी जातक को समझ में भी आई कि गलती किया, पत्नी को मनाने गया, लेकिन पत्नी अब नहीं मान रही, क्योंकि इनके स्वभाव से परिचित है कि अभी मान गए हैं फिर बदल जाएंगे। तो ये केतु के कारण, केतु का नक्षत्र ज्ञान में यहां पर, यहां पर, लेकिन मैंने कहा था कि मैं ज्यादा गहराई में जाना ही नहीं चाहता, मैं चाहता हूं कि इसके सामान्य अर्थों को समझिए। सामान्य अर्थ आपके प्रश्न का हल है। आपकी कुंडली को पुनः आज मैं मेष लग्न ले आया हूं, आप चाहें तो मैं कोई और लग्न ले आ दूंगा और उस पर ही इन सारे प्रश्नों का अर्थ आपको समझा दूंगा कि ये क्या कहना चाहता है त्रिकोण। ये जो त्रिकोण बन रहा है हर भाव में, सुख में भी जोड़िए, पत्नी में भी जोड़िए, वही अर्थ आपके सामने निकल करके आएगा। केवल आपको घटाना है। और सामान्य शाब्दिक, एक किसी दर्शक ने बड़ा सामान्य शाब्दिक अर्थ निकाला भी है, मैंने पढ़ा, बहुत अच्छा लगा, और प्रयत्न कीजिए, और जितना सरल से सरल शब्द ढूंढेंगे आपके आसपास हर प्रश्न का जवाब है। आज के लिए बस इतना ही, समय पर्याप्त हो गया है। इस जन्मांक चक्र को पूरा नहीं कर पाया क्योंकि समय काफी हो गया। इस वीडियो को बनाने में काफी समय लग जाता है जो आपके पास देर से पहुंच पाता है, तो कई दर्शक नाराज होने लगते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर ये विषय बाकी रह गया है तो कल पुनः अभी इसको और सरल करके समझाने का प्रयत्न करूंगा किसी और लग्न पर। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, कल पुनः आप सबके सम्मुख हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।